हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Investing Gyan में। आज हम लोग बात करेंगे बच्चों के लिए एक बेहतरीन फंड के बारे में जो कि एसबीआई से निकल के आ रही है। इस फंड की पूरी जानकारी देंगे। ये फंड स्पेशली बच्चों के लिए, आपके जो बच्चे हैं उनके लिए डिजाइन किया गया है कि आप बच्चों के फ्यूचर के लिए किस तरीके से इन्वेस्ट करके एक अच्छी रकम पा सकते हैं, जिससे उनकी जो हायर एजुकेशन है या शादी है उसमें आप इसको यूटिलाइज कर सकें। तो इस फंड की क्या-क्या खासियत है, कैसे आप इसमें इन्वेस्ट करेंगे, पूरी जानकारी देंगे, पूरा डिटेल में समझाएंगे आपको। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये जो फंड है एसबीआई का, इसका नाम है SBI Magnum children's benefit fund. जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि ये चिल्ड्रंस के लिए स्पेशली बनाया गया है, तो कुछ ऐसे रूल्स होंगे जो आपको इसमें एक्स्ट्रा देखने को मिलेंगे बाकी फंड के मुकाबले। और मैं जो ये फंड आपको बताऊंगा इसमें आपको ज्यादा पैसे जमा करने की जरूरत नहीं, एक मिनिमम अमाउंट जमा करके आप बहुत अच्छा रिटर्न यहाँ से ले सकते हैं। अब बात करें इसके रिटर्न्स की, तो यहाँ पे आप साफ-साफ देख सकते हैं कि ज्यादा पुराना फंड नहीं है। ये सितंबर 2020 में ये फंड मार्केट में लॉन्च हुआ था और लगभग तीन साल होने को है। तीन साल में आप देखेंगे हर साल यहाँ पे छियालीस सैंतालीस परसेंट का रिटर्न मिल रहा है। लास्ट प्रीवियस ईयर की बात करें तो 26% का रिटर्न और लास्ट के सिक्स मंथ में बात करें सत्रह परसेंट, साढ़े सत्रह परसेंट का रिटर्न अभी तक मिल चुका है। लास्ट पिछले मंथ की बात करें तो यहाँ पे लगभग साढ़े पांच परसेंट का रिटर्न सिर्फ एक मंथ में दिया गया है इस फंड के द्वारा। तो रिटर्न के मामले में जबरदस्त है। साथ साथ एसबीआई है तो लोगों का इस पे विश्वास भी रहता है, लोग अच्छे इसमें पैसे भी इन्वेस्ट करते हैं। अब इसके रूल्स की बात कर लें तो यहाँ पे आपको मिनिमम पाँच सौ रुपये पर मंथ तो जमा करना ही पड़ेंगे इस फंड में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो। और अगर आप वन टाइम इन्वेस्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको पांच हजार रुपये जमा करने पड़ेंगे। अब इसके होल्डिंग्स की बात कर लें तो यहाँ पे होल्डिंग्स आपको नॉर्मल जो फंड होते हैं उससे थोड़े हटके दिखेंगे, क्योंकि Netflix, Housing Development Finance Corporation Limited, Divi's Laboratory, Aether Industry, Muthoot Finance और अल्फाबेट, ये कुछ टॉप की कंपनियां हैं जिनमें ये सबसे ज्यादा इन्वेस्ट करती है। और आप देख सकते हैं तीन साल अभी पूरे नहीं हुए इस फंड को, फिर भी इसमें एक हजार चौबीस करोड़ रुपए अभी तक जमा हो चुके हैं। अब हम लोग चलते हैं इसके कैलकुलेशन पे कि कितना आपको रिटर्न मिल सकता है। जैसा कि आपने देखा छियालीस परसेंट तक का रिटर्न हर साल अभी तक देता आ रहा है, तो हम उस छियालीस परसेंट को कंसीडर ना करते हुए, क्योंकि नया फंड है, हो सकता है धीरे धीरे डाउन हो कुछ, तो हम लोग उन्नीस परसेंट पे कैलकुलेट करेंगे। और आपको जमा करनी है मिनिमम पांच सौ रुपये जमा करनी का इसमें रूल्स है, तो लेकिन हम लोग एक हजार रुपये हर महीने जमा करेंगे। अब एक हजार रुपये अगर आप हर महीने जमा कर देते हैं तो आपको कितना रिटर्न मिलेगा कितने सालों में, इस पे बात करते हैं। सपोज कीजिए आपने पांच साल तक एक एक हजार रुपये जमा किए तो आपको साठ हजार रुपये तो जमा राशि हो जाएगी और आपको रिटर्न के तौर पे मिलेगा चालीस हजार पांच सौ छह रुपये। टोटल वैल्यू एक लाख की होगी।
लेकिन अगर 10 साल के लिए करते हैं तो आपकी जमा राशि एक लाख बीस हजार हो जाएगी और रिटर्न मिलेगा दो लाख अड़तीस हजार, टोटल वैल्यू तीन लाख अंठावन हजार की। यही चीज 15 सालों में देखा जाए तो एक लाख अस्सी हजार का इन्वेस्टमेंट और आठ लाख चालीस हजार रुपए आपको रिटर्न के तौर पर मिलेंगे। टोटल वैल्यू दस लाख बीस हजार की होगी। और थोड़ा आगे बढ़ते हैं, थोड़ा और टाइम देते हैं, क्योंकि अगर आपके बच्चे की के जन्म के टाइम ही आप ये कर देते हो तो आपको 20-22 सालों में आपको पैसे की जरूरत पड़ेगी। उस टाइम देखा जाए तो आप 20 साल की बात करें तो दो लाख चालीस हजार रुपये आपको इन्वेस्ट होंगे और टोटल मिल जाएगा आपको 24-25 लाख के आसपास। टोटल वैल्यू 27 लाख की हो जाएगी। अब यही चीज और 5 साल अगर वेट कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा 3 लाख का इन्वेस्टमेंट पे 67 लाख रुपए टोटल, और रिटर्न के तौर पे जो 67 लाख मिलेंगे वो टोटल वैल्यू बना देगा लगभग 70 लाख का। अगर और आगे आप जाना चाहते हो 30 साल पे तीन लाख साठ हजार का इन्वेस्टमेंट और एक करोड़ सेवेंटी नाइन लाख आपको मिल जाएंगे यहाँ पे रिटर्न के तौर पे। टोटल वैल्यू एक करोड़ बयासी लाख। लेकिन अगर बच्चों के लिए आपने इस फंड को में इन्वेस्ट करना शुरू किया है तो आप मैक्सिमम 20 से 25 साल के एज में आप इस पैसे को निकाल लेंगे, जहां तक मुझे लगता है। अब इस फंड की एक की पॉइंट है कि इसमें 5 साल का लॉक इन पीरियड है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी आप रिटायरमेंट फंड ले लीजिए या चिल्ड्रन फंड ले लीजिए, उसमें सबसे जो मेन पॉइंट होता है वो होता है लॉक इन पीरियड का। जो भी ऐसे लॉन्ग टर्म वाले फंड होते हैं उसमें लॉक इन पीरियड दिया ही जाता है। अब कुछ लोग इसको निगेटिव भी समझेंगे, कुछ लोग पॉजिटिव भी समझेंगे। निगेटिव इस सेंस में कि हमें 5 साल तक हमारा पैसा ब्लॉक हो गया, हम कितने भी इमरजेंसी आ जाए हम उस पैसों को निकाल नहीं सकते। लेकिन अगर पॉजिटिव वे में देखा जाए तो आपने ये फंड स्टार्ट किया था अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए, और अगर आपके बच्चों का फ्यूचर सिक्योर करना है तो आपको इसमें हर महीने पैसे जमा करने पड़ेंगे। और अगर किसी कारणवश आप ये चाहते हैं कि एक साल दो साल में इस फंड को कंप्लीट कर ले, तो फिर आपके बच्चे का फ्यूचर कैसे सेफ होगा। तो इसको आप पॉजिटिव वे में लेकर चले कि आप किसी भी हालत में 5 साल तक पैसे नहीं निकाल पाएंगे, तो एक तरीके से आपकी सेविंग 5 साल, मिनिमम 5 साल के लिए तो सेविंग हो ही जाएगी। तो इस चीज को अगर आप पॉजिटिव लेकर चलते हैं तो एक बेटर ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। तो यहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हैं, अगर 25 साल भी बात करें तो 3 लाख रुपए जमा हो रहे हैं और 70 लाख रुपए आपको मिल रहे हैं। अगर 25 साल भी नहीं रुकना चाहते 20 साल के लिए, तो फिर भी 2,40,000 आपके जमा राशि होगी और 27 लाख मिल रहे हैं आपको। तो एक अच्छा फंड ये आपके लिए साबित हो सकता है। और एक दो चीजें और मैं आपको बता दूं, जैसा कि आपने देखा 46% का रिटर्न हर साल मिल रहा है। 46 ना सही, हमने तो 19 पे कैलकुलेट किया, लेकिन हो सकता है ये 25% तक भी दे दे, 30% भी दे दे, तो आपके जो 27 लाख है ये 50 लाख भी बन सकते हैं। तो एक बेटर अपॉर्चुनिटी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। फिर भी इन्वेस्ट करने से पहले एक बार खुद से सारी चीजों को समझ ले, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ले ले, उसके बाद इन्वेस्ट करें। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।